आप सभी का स्वागत है Trends Gyan के चैनल पे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से आप अपने वेबसाइट्स के ऊपर लाइव क्रिकेट का स्कोर लगा के लोगों तक पहुंचा सकते हो। तो इस वीडियो में हम बात कर लेंगे किस तरीके से आप इस वेबसाइट्स के ऊपर आप क्रिकेट का लाइव स्कोर लगा सकते हो, तो उसके बारे में हम डिस्कस कर लेंगे। तो अगर आपका कोई website है तो आप क्रिकेट का आईपीएल या फिर जो भी मैच हो रहा है उसका लाइव स्कोर आप यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। तो ये मेरा Trends Gyan जो है मेरा ही website है, आप इसको विजिट भी कर सकते हो। कई सारे आर्टिकल्स इसमें पब्लिश है ऑलरेडी, ठीक है। तो आगे हम देख लेते हैं किस तरीके से आप अपना लाइव स्कोर लगा सकते हो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने website में लॉगिन हो जाना है। मैं अपने website में लॉगिन हो गया हूँ। तो इसके अंदर सिंपल आपको क्या करना है, आपको आ, सिंपल आना है अपने पेज के ऊपर, और पेज के ऊपर आने के बाद जो भी आपका फ्रंट पेज होगा, ठीक है, जो ये मेरा फ्रंट पेज है, इसके ऊपर हमें यहाँ पे लगाना है लाइव स्कोर। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपके फ्रंट पेज पे आना है और जहाँ पे भी आपका फ्रंट पेज होगा उसे आपको एडिट कर लेना है। तो मैं एडिट विथ एलिमेंटर कर लेता हूँ यहाँ पे, और इसके लिए आपको एक कोड चाहिए, जो कोड आपको यहाँ पे मिलेगा क्रिक टाइम्स। आपको क्रिक टाइम्स से सर्च कर लेना है। ये जो website है आपको प्रोवाइड करेगा कोड वगैरह क्रिकेट का लाइव स्कोर, ठीक है। ये क्रिक टाइम्स क्रिकेट स्कोर्स, इसके अंदर आपको चले जाना है। और जैसे ही आप जाओगे यहाँ पे बहुत सारे आपके मैच अपकमिंग दिखेंगे, बहुत सारे लाइव स्कोर का आप लगा सकते हो, ठीक है। तो इसमें आपको सिंपल क्या करना है, एकदम फुटर पे आ जाना है और फुटर में जो है आपको एक क्रिकेट लाइव स्कोर विजिट्स दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। और इंटरफेस में आप देख सकते हो यहाँ पे कि यहाँ पे जो कोड है यहाँ पे दिया गया है, और भी और डेस्कटॉप के लिए जो दिया गया है इस तरीके से कुछ कोड दिया है। तो ये डेस्कटॉप फ्रेंडली होगा और ये जो है दो मोबाइल फ्रेंडली, जो भी आपको चाहिए उस हिसाब से आप लगा सकते हो। तो चलिए हम लगा के दिखाते हैं कैसे इसको लगाया जाएगा website के अंदर। तो इसके लिए आपको कॉपी कर लेना है इस कोड को। करने के बाद आपको सिंपल पेज पे आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा कुछ इस तरीके का इंटरफेस। तो आपका जैसा भी इंटरफेस होगा फ्रंट पेज का वैसा आपके सामने दिख जाएगा। तो इसके लिए क्या करना है आपको, किस तरीके से आप उस लाइव स्कोर को लगा सकते हो। तो सिंपल यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे ऐड सेक्शन के ऊपर क्लिक करना है। ऐड सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको अगर डेस्कटॉप के लिए लगाना है तो यहाँ पे आप एक सेल स्ट्रक्चर को चूज़ कर लीजिए। चूज़ करने के बाद जो स्ट्रक्चर आपके सामने आएगा कुछ यहाँ पे सेटिंग आप कर लो, ठीक है। फुल विड्थ अगर आपको चाहिए, जैसा चाहिए आप वैसा सेटिंग कर सकते हो। एंड then after आपको क्या करना है, यहाँ पे एक टेक्स्ट को टेक्स्ट एडिटर को आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है। अब ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद जो भी इसमें लिखा है उसको सबसे पहले आप हटा दीजिए। हटाने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट पे आना है। टेक्स्ट पे आने के बाद जो भी आपने यहाँ से कॉपी किया था इस कोड को, इसको क्या करना है आपको सिंपल यहाँ पे आकर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद जैसे ही आप ऐड करोगे यहाँ पे आपको इंटरफेस दिख जाएगा कि आप जो है लाइव स्कोर लगा रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो डेस्कटॉप फ्रेंडली है, मोबाइल फ्रेंडली नहीं है। तो मोबाइल फ्रेंडली नहीं है, इसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें आ, सेटिंग करेंगे। एडवांस में जाने के बाद आपको यहाँ पे रिस्पॉन्सिव लगा देना है। रिस्पॉन्सिव के अंदर देखोगे तो यहाँ पे थोड़ा आपको डेस्कटॉप, टैबलेट और मोबाइल दिखेगा। तो इसमें मोबाइल फ्रेंडली नहीं है तो मैं इसे हाइड कर दूंगा, टैबलेट फ्रेंडली भी नहीं है तो हाइड कर दूंगा, डेस्कटॉप फ्रेंडली है तो शो करूंगा, ठीक है। अब उसके बाद हमें ऐड करना है, किस तरीके से मोबाइल फ्रेंडली ऐड कर सकते हैं ये भी मैं बता देता हूँ। वैसे ही प्रोसेस है, ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर। तो आने के बाद सेम आपको अपने हिसाब से सेटिंग कर लेना है। एडवांस में आके रिस्पॉन्सिव आपको सेटिंग करना है। रिस्पॉन्सिव में तो डेस्कटॉप फ्रेंडली नहीं है, बाकी मोबाइल और टैबलेट फ्रेंडली रहेगा। फिर आकर आपको टेक्स्ट एडिटर को ही यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद आप सेम एज इट इज़ आप क्रिकेट टाइम में चले जाइए, क्रिकेट क्रिक टाइम में, और यहाँ पे मोबाइल फ्रेंडली जो भी आपको ठीक लगे उसे आप कॉपी कर सकते हो। यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आकर यहाँ पे टेक्स्ट में इसे तो पहले हटा दे हम, फिर उसके बाद टेक्स्ट में आने के बाद इस जगह पे आप पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके आ जाएगा। और आने के बाद आप देख सकते हो कि आपका जो है मोबाइल फ्रेंडली हुआ है या नहीं हुआ है। चलिए उसे भी देख लेते हैं हम, ठीक है। सिंपल पूरा काम होने के बाद आपको अपडेट कर देना है। अपडेट करने के बाद अब देखते हैं कि काम करता है या नहीं करता है, इसके बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पे आ जाना है website में और रिफ़्रेश करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये प्रॉपर वर्क हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लाइव क्रिकेट स्कोर आ गया है। कुछ इस तरीके का आपके सामने लाइव क्रिकेट स्कोर दिख रहा है। उसके बाद चलिए देख लेते हैं हम मोबाइल फ्रेंडली भी हुआ है या नहीं। डेस्कटॉप पे तो हमें खूबसूरत दिख रहा है, लेकिन मोबाइल फ्रेंडली है या नहीं है, इसके अंदर क्या दिखेगा आपको, लाइव भी सब दिखने वाला है, कोई टेंशन नहीं है। अब मोबाइल फ्रेंडली देखने के लिए हम इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, मोबाइल के हिसाब से दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, चलिए देख लेते हैं। तो देख सकते हो आप लोग मोबाइल के हिसाब से भी हमें कंफर्टेबल दिख रहा है। आप इसको छोटा कर सकते हो, जैसे भी आप करोगे उस हिसाब से रिस्पॉन्सिव दिखेगा आपको, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर लाइव भी मैच आप देख सकते हो, कौन सा कौन सा लाइव चल रहा है, होने वाला है, ठीक है। अपकमिंग मैच भी आप देख सकते हो, कौन सा कौन सा अपकमिंग मैच होने वाला है, आने वाला है यहाँ पे, तो और रिसेंट में क्या-क्या मैच हुआ है उसे भी आप देख सकते हो।
तो इस वीडियो में बस इतना ही। होप सो आप सभी को समझ में आ गया होगा किस तरीके से वेबसाइट्स के अंदर हम लाइव क्रिकेट मैच को लगा सकते हो, लगा सकते हैं और इसे हम अपने website में शो करवा सकते हैं और लोगों तक गेन करवा सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हमें विजिट मिले। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ। तो तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।